हलो आपका हमारे चैनल डॉक्टर पुनीत थवन में बहुत बहुत स्वागत है आगे बढ़ने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप हमारी हर लेटिस्ट अपडेट पास सकें नमस्कार आपका स्वागत है करमायरोदा के यूटिप चैनल पर मैं निखल शर्मा फिर से लाया हूँ किड्नी से जुड़ी जानकारियां आप करमायरोदा के यूटिप चैनल पर किड्नी से सम्मधित हर प्रकार की जानकारियां आसानी से ले सकते हैं आपके लिए मैं हमेशा किड्नी से जुड़े कुछ नई टॉपिक्स लेकर आता हूँ जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम किड्नी से जुड़ी डाइट की जानकारी के लिए एक खास पेशकर्स आप लोगों के सामने लाते हैं जिसके लिए आज हमारे साथ डाइटिशन श्रेया मौझूद है, श्रेया जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है कर्म एरुदा के यूटीब चैनल पर, तो आज हम बात करेंगे किड्नी पेशेंट्स की डाइट के एक एहम इससे की, जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे किड इस प्रड़क्स को हटाना और ब्लट को फिल्टर करना होता है, इसके अलावा किड्नी एक्स्ट्रा पानी, मिनरल्स और कैमिकल्स को हटाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, यह बॉडी में पानी और मिनरल्स जैसे सोडियम, पोटाशियम, कैल्शियम, बायकार्वनेट को भी कंट्रोल करती है, वहीं फ्रूट्स हर किसी परसन के लिए बहुत जरूरी होते हैं, फ्रूट्स आपको हेल्दी रखने में हैप करते हैं, साथ ही यह आपको बिमारियों से भी बचाते हैं, यहीं अगर हम किड्नी पेशिंस की लाइफ में फ्रूट् ना इक खटे हो रहे होते हैं, ऐसे टॉक्सिक सबस्टांस को बहार निकालने के बस दो ही तरीके होते हैं, पहला या तो आप उनको बहार एक्स्क्रीट आउट करना शुरू कर दे, दूसरा या फिर उनका बॉड़ी के अंदर इंटेक कम कर दे, यहीं फ्रूट्स की बॉड बॉड़ी में मिनरल्स को बैलन्स करने में भी हेल्प करते हैं, बड़ साथ ही मैं आपको यह भी बता दू, सभी फ्रूट्स कीद्नी पेशिंट के लिए अच्छे नहीं होते, और उन्हें कुछ फूर फ्रूट्स को अवड भी करना होता है, और साथ ही फ्रूट्स को लिमि न्यूट्रेंट्स की मात्रा जादा होती है, फ्रूट्स में बड़ी मात्रा में पोटाशियम होता है, इसलिए इनका इंटेक लिमिटेड अमाउंट में ही करना चाहिए, सही फ्रूट्स चुनने के लिए पोटाशियम के लेवल को कंट्रोल करने में मदद मिलती है, सही फ् सेब फाइबर और एंटी इंफ्लमेटरी गुड़ो वाला फूट होता है 100 ग्राम सेब में 1 मिली ग्राम सोडियम, 107 मिली ग्राम पोटाशियम, 10 मिली ग्राम फोसफोरस होता है जो कि हमारी किड्नी के लिए फायदे मंद है सेब कॉलिस्टरॉल को कम करने में हेल्प करता है हार्ट डिजीजेस को ठीक करने में हेल्प करता है किड्नी की बिमारियों को और कैंसर तक को कम करने में हेल्प करता है ये हमारी बोडी को डीटॉक्स भी करता है Red grapes यानि कि लाल अंगूर एक kidney friendly और एक tasty fruit है लाल अंगूर जो है आपका high in vitamin C होता है और इसमें high amount of flavonides होते हैं जो कि एक तरह के antioxidants हैं और ये आपको खून के को जमने से रोकते हैं Reservator एक प्रकार का flavonide है जो कि आपके blood circulation को बहतर करता है और साथ ही swelling को कम करने में help करता है इससे kidney healthy रहती है 75g red grapes में 1.5mg sodium, 144mg potassium, 15mg phosphorus होता है जो कि हमारी kidney को clean करने के लिए काफी helpful होती है Blueberry ये nutrient से भरे होते हैं और antioxidant में सबसे अच्छे sources में से एक हैं जिसे आप खा सकते हैं विशेश रूप से इनमें anthrocyanins होते हैं जो कि एक प्रकार का antioxidants होता है ये आपके heart disease, cancer और diabetes के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ये kidney friendly food diet के लिए एक बहुत ही अच्छी option है क्योंकि इसमें sodium phosphorus और potassium कम amount में होता है 148g blueberries में 1.5mg sodium, 14mg potassium, 18mg phosphorus होता है जो कि हमारी kidney को clean करने के लिए काफी फायदेमन होता है pineapple यानी ananas हालकि pineapple भी खटे fruits में आता है फिर भी kidney patients इसे खा सकते हैं क्योंकि fortunately pineapple kidney patients के लिए एक मीठा कम potassium वाला option है यहीं संत्रे, केले और किवी में potassium की मात्रा बहुत जादा होती है इसकी अलावा pineapple में fiber, vitamin B, manganese और bromelain अच्छी मात्रा में मिलता है bromelain एक enzyme है जो की swelling को कम करने में मदद करता है 165 gram pineapple में 2 mg sodium, 180 mg potassium, 13 mg phosphorus होता है cranberry को भी एक kidney friendly fruit कहा जाता है cranberry, unary tract और kidney दोनों के लिए बहुत ही पाइदेमंद है इन छोटे तीखे फलो में A type pro anthocyanins होते हैं जो की एक तरह के phytonutrients है यह bacteria को unary tract की layer से चिपकने से रोकते हैं और साथ ही infection से भी बचाता है यह kidney patients के लिए काफी helpful होता है क्योंकि यह unary tract infection यानि की UTI के खत्रे को भी कम करते हैं 165 gram cranberry में 2 mg sodium, 180 mg potassium, 13 mg phosphorus होता है इन fruits के साथ साथ आप कुछ और fruits भी हैं जो ले सकते हैं जो की आपकी kidney को healthy रखने के साथ साथ उनकी cleaning में भी आपको help करेंगे जैसे की आप आडू, अंगूर, नाशपती, जामून, स्टॉबरी, नेक्ट्राइं, प्लम, किनू और watermelon खा सकते हैं श्रेया जी जैसा कि आपने हमारे viewers को और हमें बताया कि kidney patients यह यह fruits खा सकते हैं क्या आप हमारे patients को बताएंगे कि उन्हें कौन-कौन से fruits हैं जो avoid करने चाहिए Kidney patient को high potassium fruits नहीं खाने चाहिए उन्हें इनमें banana, kiwi, kharpooja, orange, cantaloupe, mango, avocado, honeydew, prunes को बिल्कुल ही avoid करना चाहिए और अगर वो खा रहे हैं तो एक limited amount में खाएं और अगर मेरी माने तो मेरे according इन सभी fruits जो की आपके high potassium है बिल्कुल avoid करें तो दोस्तो यह थी kidney patients कौन से fruits खा सकते हैं और कौन से fruits उन्हें avoid करने चाहिए जुड़ी जरूरी जानकारिया और धन्यवास श्रियाजी आपने अपना कीमती समय कर्मायरुदा को दिया अगर आप या आपके परिवार का कोई सदस्य किट्नी से संबंदित किसी भी रोग से पीडित है तो आप कर्मायरुदा किट्नी केंद्र में संपर्ख कर सकते हैं दर्मायुदा किट्नी केंद्र में संपर्ख करने के लिए आप हमारे नमबर, इमेल और केंद्र का पता डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अपोजिट निमस, नेताजी सुभाष प्लेस, पितंपुरा, न्यू डेली 110034. हमारे फोन नमबर सें 098-7171-2050, 011-4264-4274. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी विबसाइट www.karmaayurveda.com पर लोग उन भी कर सकते हैं।